Hello friends, welcome to my channel Manjil Tak. दोस्तों, आज की इस क्लास में हम IBPS RRB office assistant prelims 2019 के reasoning का सेकंड पार्ट देखेंगे। तो अगर आप फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट पार्ट का लिंक अवेलेबल है, आप उस पर क्लिक करके फर्स्ट पार्ट को देख सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए। तो आइए देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है कोडिंग डिकोडिंग से। इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्वेश्चंस को ही देखेंगे। यहाँ पे पूछा है काज ऑफ क्लैरिटी के लिए संभावित कोड क्या है। तो हम सबसे पहले काज का कोड पता निकल पता करेंगे। देखिएगा कॉज यहाँ पे है और काज कहीं है और काज कहीं नहीं है, ठीक। तो काज कहीं नहीं है। तो इसमें से ऐसा वर्ड ऐसा वर्ड हम ढूंढेंगे जो किसी भी, किसी या बोले कहीं भी ना हो। डी आई यहाँ पे है, डी आई यहाँ पे है, तो डी आई हो नहीं सकता। आर ई यहाँ पे है, आर ई यहाँ पे है, तो आर ई हो नहीं सकता। एस ए यहाँ पे है, एस ए और कहीं है नहीं है। तो काज का जो कोड होगा वो एस ए होगा। आगे है ऑफ। ऑफ देखिएगा यहाँ पे कहाँ है, ऑफ यहाँ पे है और ऑफ यहाँ पे है। तो इन दोनों में जो कॉमन होगा, इन दोनों में जो कॉमन होगा वही ऑफ का कोड हो जाएगा। तो कॉमन क्या है, एल ए यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, तो ऑफ का कोड क्या हो गया, एल ए। क्लैरिटी, क्लैरिटी देखिएगा यहाँ पे क्लैरिटी है, क्लैरिटी यहाँ पे भी है और क्लैरिटी यहाँ पे भी है। इन तीनों में जो कॉमन होगा वो क्लैरिटी का कोड हो जाएगा। क्लैरिटी का कोड जो तीनों में कॉमन होगा वो क्लैरिटी का कोड हो जाएगा। तो के ए यहाँ पे है, के ए यहाँ पे है, के ए यहाँ पे है, हाँ पहला ही कॉमन हो गया। तो क्लैरिटी का जो कोड होगा वो के ए होगा। तो जिस ऑप्शन में इन तीनों का साथ होगा वही इसका राइट आंसर हो जाएगा, K A L A S A, option number B. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन भी कोडिंग डिकोडिंग से है। अब यहाँ पे हमें देखना है S A Z O H A R E, तो S A Z O H A R E, इन सब का हमें कोड पता करना है। एस ए देखिएगा, यहाँ पे है एस ए और एस ए कहीं पे है, एस ए कहीं पे नहीं है। तो इसमें से जो चीज़ कहीं पे नहीं होगी वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। कॉज यहाँ पे है, कॉज कहीं पे है या कॉज कहीं नहीं है ना, तो काज ही इसका हो जाएगा, एस ए का cause, C A U S E. आगे है जेड ओ, जेड ओ यहाँ पे है, जेड ओ और कहीं है, कहीं नहीं है। तो इनमें से जो चीज़ कहीं नहीं होगी वही जेड ओ का हो जाएगा। एंड, एंड यहाँ पे है, यहाँ पे है, एंड यहाँ पे है, यहाँ पे है। क्लैरिटी यहाँ पे है, क्लैरिटी यहाँ पे है, तो क्लैरिटी नहीं होगा। लेफ्ट यहाँ पे है, लेफ्ट और कहीं है, देखिएगा यहाँ पे है एकदम ऊपर, ठीक, तो लेफ्ट भी नहीं होगा। इन, इन यहाँ पे है, इन और कहीं पे है, देखिएगा नहीं है, तो जेड ओ का जो कोड होगा वो इन होगा, ठीक। अब आगे एच ए, एच ए देखिएगा बाबू यहाँ पे है, एच ए और कहीं नहीं है, सिर्फ इसी में है, ठीक। तो एच ए, तो इसमें से जो कहीं नहीं होगा वही एच ए का कोड होगा। इनसाइड देखिए होम यहाँ पे है, होम यहाँ पे है, इनसाइड यहाँ पे है, इनसाइड और कहीं नहीं है, तो एच ए का जो कोड होगा वो इनसाइड होगा, ठीक। आगे है आर ई, आर ई देखिएगा कहाँ कहाँ पे है, आर ई यहाँ पे है, आर ई और यहाँ पे है, आर ई यहाँ पे है, तीनों में है, ठीक। तो ऐसा वर्ड हमें खोजना है जो तीनों में है। काज यहाँ पे है, काज और कहीं नहीं है, ऑफ यहाँ पे है, ऑफ इन दोनों में है, ऑफ नहीं है, एंड यहाँ पे है, एंड इन दोनों में है, नहीं है, होम यहाँ पे है, होम यहाँ पे भी है और होम यहाँ पे भी है, तो इसका क्या हो जाएगा कोड होम, ठीक। तो cause in inside home, cause in inside home, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन डायरेक्शन से है, बोल रहा है मेघना ने बिंदु ए से चलना प्रारंभ किया और पश्चिम की ओर सात मीटर चली, फिर बाएँ घूमी, फिर बाएँ मुड़ी और दो मीटर चली, बाएँ मुड़ी दो मीटर चली और बिंदु सी पर पहुँची, ठीक। फिर वह दाएँ मुड़ी और चार मीटर चलकर बिंदु डी पर पहुँची, चार मीटर चलकर बिंदु डी पर पहुँची, उसके बाद फिर दाएँ मुड़ी और दो मीटर चली, फिर दाएँ मुड़ी और दो मीटर चली, यहाँ पे पहुँच गई, फिर दाईं ओर मुड़कर तीन मीटर चली, फिर दाईं ओर मुड़कर तीन मीटर चली और बिंदु बी पर पहुँच गई, ठीक। ये बन गया मेरा फिगर। बिंदु बी से बिंदु ए कितनी दूरी पर और किस दिशा में है? बिंदु बी से बिंदु ए कितनी दूरी पर है? आठ मीटर की दूरी पर है। किस दिशा में है? पूर्व में है। Option number B right answer, ठीक। अगला है, यदि मेघना बिंदु ए से दो मीटर दक्षिण की ओर चली, यदि मेघना बिंदु बी से दो मीटर दक्षिण की ओर चली, यहाँ पे पहुंची और बिंदु ई पर पहुंची, बिंदु ई पर पहुंची, सॉरी बिंदु बी से नहीं चली थी, वो बिंदु ए से चली थी, बिंदु ए से चली और दो मीटर चली और बिंदु ई पर पहुंची। तो निम्न में से कौन सा है जो बिंदु ई को मिलाकर सीधी रेखा में पड़ेगा? तो डी और सी है ना, डी सी को अगर मिलाएंगे ई के साथ तो एक सीधी रेखा बनाएगी, तो option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, निष्कर्ष दिया है और कथन दिया है। हम सबसे पहले निष्कर्ष चेक करेंगे। निष्कर्ष में के से एन जाना है हमको, के से एन जाना है तो चेक करते हैं हम के से एन, के से एन तो कतई नहीं जा सकते। आर से क्यू चेक करते हैं, आर से एफ गया, एफ से क्यू गया, हाँ ये राइट आंसर है, राइट निष्कर्ष है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल निष्कर्ष टू सही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला निष्कर्ष है ई से के जाना है और इज इक्वल टू के साथ ई से के जाना है। देखिएगा ई से बी इज इक्वल टू के साथ, बी से जे, जे से के, तो पहला निष्कर्ष सही हो गया। आगे डी से बी जाना है, डी से हम कहीं नहीं जा सकते क्योंकि यहाँ से ऐसे गेट बंद हो गया, तो ये वाला निष्कर्ष गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, केवल निष्कर्ष फर्स्ट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है शब्द मिनट में अक्षरों के ऐसे कितने युग्म हैं जिनमें से प्रत्येक में शब्द के उतने, शब्द के बीच उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला में, आगे और पीछे दोनों ओर से। तो देखिएगा इनका नंबरिंग कर लेंगे, तेरह, नौ, चौदह, इक्कीस, बीस, पाँच। अब देखिएगा सीधे से चलते हैं, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, कोई नहीं है, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन कोई नहीं है, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन नहीं है, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फाइव नहीं है, कोई नहीं है। उल्टा चेक करते हैं, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, हाँ ये मिल गया, बीस, इक्कीस यहाँ पे मिल गया, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस नहीं, चौदह, पंद्रह, सोलह नहीं, नौ, दस, सिर्फ कितने हैं, दो हैं, फर्स्ट सेकंड। ठीक, इसका right answer option number A. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, ए बी का भाई है, ए जो है बी का भाई है, ए बी का भाई है, सी आर का भाई है, सी जो है वो आर का भाई है, तो हम यहाँ पे सी बना देते हैं, ए जो है आर का भाई है, ठीक। जो यस से विवाहित है, सी जो है वो आर का भाई है, जो यस से विवाहित है, जो यस से विवाहित है इसका मतलब क्या, आर। जब जो आ जाएगा तो उसके जस्ट पहले जो होगा वही उसका संबंध हो जाएगा। जो यस से विवाहित है, आर जो है वो यस से विवाहित है, आर अगर लेडी है तो यस पुरुष हो जाएगा। आर बी की इकलौती बेटी है, आर जो है वो बी की इकलौती बेटी है, तो इसका माँ और बेटी का संबंध हुआ। टी आर का पुत्र है, टी जो है आर का पुत्र है, इस तरह से फिगर बन गया, ठीक। आगे बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। सी एस का साला है, सी जो है एस का साला है, सही। एस टी की माँ है, एस जो है टी की माँ है, गलत है, एस टी का पिता है, ठीक। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा कथन असत्य है, ऑप्शन नंबर बी। अगर बी पुरुष है, अगर बी पुरुष है तो कितने पुरुष सदस्य परिवार में हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच सदस्य, option number D right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दी गई कोड भाषा में निम्न में से होम का क्या अर्थ है। हमको होम का अर्थ पता करना है तो हम चेक करेंगे इसमें होम कहाँ कहाँ है। होम यहाँ पे है, होम यहाँ पे है और होम यहाँ पे है। तीन जगह होम में है, फर्स्ट में है, थर्ड में है और फोर्थ में है। तो अब हम फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ में जो चीज़ कॉमन होगी वही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक, होम का। यहाँ पे देखिएगा आर यहाँ, आर ई यहाँ पे भी है, आर ई यहाँ पे भी है, आर ई यहाँ पे भी है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आर ई हो जाएगा, ठीक। अगर हम एस ए मान देखते हैं तो एस ए यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है। एल ए देखते हैं, एल ए यहाँ पे है लेकिन इन दोनों में नहीं है। डी आई यहाँ पे है, डी आई यहाँ पे है लेकिन यहाँ पे नहीं है, ठीक। इस तरह इसका आंसर हो जाएगा आर ई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, यदि सिटी क्रिएट क्लैरिटी का अर्थ F I K A D A है तो क्रिएट के लिए क्या कोड है? देखिएगा, क्रिएट क्लैरिटी यहाँ पे है, क्रिएट क्लैरिटी यहाँ पे है, यहाँ से के ए और डी ए, के ए और डी ए, ठीक। तो क्रिएट का पूछा है, देखिएगा ध्यान से, इन सभी चारों में कहीं भी क्रिएट नहीं है, क्रिएट सिर्फ और सिर्फ इसी में है। तो ऐसा कौन सा, इन चारों में से ऐसा कौन सा है जो किसी में नहीं है? के ए यहाँ पे है तो के ए यहाँ पे है तो के ए होगा नहीं। आर ई यहाँ पे है, आर ई देखिएगा यहाँ पे है तो आर ई भी नहीं होगा। डी ए यहाँ पे है, डी ए और कहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है। डी ए हो सकता है इसका आंसर, क्रिएट का कोड डी ए हो सकता है, लेकिन एक और है उसको भी चेक करते हैं। एफ यू यहाँ पे है, एफ यू और कहीं है, एफ यू और कहीं नहीं है, एफ यू और कहीं नहीं है, तो एफ यू भी इसका आंसर हो सकता है। लेकिन ऑप्शन में देखिएगा डी ए दिया है, के ए दिया है, एफ आई दिया है और डी ए या के ए दिया है, तो इसका आंसर डी ए होगा। ठीक, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर।